दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप बनाते हैं UTI PSA से पैन कार्ड तो किसी महिला का जिसकी शादी हो चुकी है उसका Pre Form कैसे भरते हैं। तो ये Pre Form महिला का जो है उसका part 1 है, मेन फॉर्म का पार्ट 2 होगा। इस तरीके से सब कुछ बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में सिर्फ Pre Form भर के दिखाएंगे। तो सबसे पहले आपको P S A dot U I I T S L dot com इस portal में आ जाना है। अगर आपने ID अभी तक नहीं लिया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ID है तो यहाँ पे अपना ID पासवर्ड डाल दीजिए, फिर यहाँ पे कैप्चा भर के लॉगिन कर लीजिए। जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो इस तरीके से आपके सामने जो है ये ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको फॉर्म 49 ये मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको अवेलेबल ई कूपन्स चेक करने हैं कि आपके पास कूपन है या नहीं है। तो मेरे पास अभी 100 कूपन्स अवेलेबल हैं। ओके, तो अगर आपके पास कूपन नहीं है तो कूपन लेने का प्रोसेस भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से चेक कर सकते हैं। ओके, कूपन लेने के बाद ही आप जो है Pre Form या मेन फॉर्म जो भी है भर पाएंगे। एक कूपन का मतलब होता है कि आप एक पैन कार्ड बना सकते हैं, जितने कूपन लेंगे उतने पैन कार्ड बना सकते हैं, खत्म होने के बाद में फिर से ले सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आने के बाद में यहाँ पे इंडिविजुअल चूज कर लेना है। फिर नीचे यहाँ पे दो ऑप्शन है, बोथ फिजिकल, यहाँ पे ई पैन, तो आपको बोथ वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको आगे पूछा जा रहा है यहाँ पे एप्लीकेंट टाइटल। ओके, टाइटल में आपको मैं बताने वाला हूँ शादीशुदा महिला का, तो यहाँ पे एस एम टी लिख देना है। लिखने के बाद में उसकी जो भी ID है उसको आपको अपने पास में रख लेना है। अब उसका नाम वहाँ पे देखना है कि क्या है। ओके, उसके बाद में यहाँ पे लास्ट नेम पूछा जा रहा है। तो अगर उसका नाम तीन भाग में है तो लास्ट नेम में लास्ट होगा, फर्स्ट में फर्स्ट होगा और मिडिल मिडिल में होगा। लेकिन अगर बिल्कुल एक ही नाम है, मतलब उसका कोई सरनेम नहीं है, जैसे कि यहाँ पे मेरा जो मेरे सामने जो आधार कार्ड रखा उसमें उसका नाम कांति वर्मा है। ओके, सपोज करता हूँ खाली कांति होता है तो हम सिर्फ लास्ट नेम में लिखते, लेकिन अभी वर्मा भी है सरनेम, तो सरनेम लास्ट में लिखेंगे और फर्स्ट नेम में जो है नाम लिखेंगे। ओके, तो लिख देंगे। उसके बाद में यहाँ पे नेम ऑन कार्ड ये इस तरीके से दिख जाएगा, ये सही सही आपको दिखेगा। तो स्पेलिंग जो है वो आप यहाँ पे चेक कर लीजिए कि आपने सब कुछ सही भरा है। आगे यहाँ पे फीमेल ऑटोमेटिक हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको डाल देनी है डेट ऑफ बर्थ, जो कि आपकी आईडी कार्ड में जो भी मतलब आप आईडी लगा रहे हो उसमें पड़ी हो। ओके, आधार कार्ड में लगा रहा हूँ तो मैंने उसमें चेक कर लिया। उसके बाद में आने के बाद में यहाँ पे नो कर देना। और एक बात का खास ख्याल रखना है, महिला शादीशुदा हो या शादीशुदा ना हो, लेकिन यहाँ पे जो है पिता का नाम ही पड़ेगा। ओके, पति का नाम पैन कार्ड में नहीं पड़ता है, पिता का ही पड़ता है, वो शादीशुदा हो या नहीं हो। ओके, तो जो भी नाम है इनका तो हम यहाँ पे लिख देते हैं। Okay, S H R I Shri Ram है, तो हमने यहाँ पे फर्स्ट नेम में श्री लिख दिया, लास्ट नेम में राम लिख दिया। आगे बढ़ते हैं, मदर्स नेम पूछा जा रहा है, तो ये आपको डालना मैंडेटरी नहीं है, तो इसको मैं छोड़ देता हूँ। आगे यहाँ पे रेसिडेंशियल स्टेट जो है वो मैं डाल देता हूँ। आगे यहाँ पे कम्युनिकेशन, यहाँ पे रेसिडेंस डाल देता हूँ। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपके पास आधार कार्ड है, तो हम यहाँ पे टिक कर देते हैं। फिर यहाँ पे हमको डालना होगा आधार नंबर, तो सिंपली यहाँ पे हम आधार नंबर जो है वो फिलअप कर देते हैं।
और उसके बाद में बाहर कहीं पे भी क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक फिर से आपसे जो है वो आधार नंबर जो है वो मांगेगा, आपको री एंटर करना पड़ेगा। ओके, री एंटर कर देते हैं, इस तरीके से ओपन हो गया है। खुद सर्वर का प्रॉब्लम है या फिर नेट का इशू हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे हमने फिर से डाल दिया है। ओके करेंगे, उसके बाद में यहाँ पे चेक आधार कर लीजिए, जिससे कि ये बता दे कि ये जो आधार नंबर है पहले से किसी PAN कार्ड में तो अवेलेबल नहीं है, जिससे कि आपका कूपन ख़राब ना हो। के तो यहाँ पे बता दिया कि ये इनका PAN कार्ड अभी तक नहीं बना है, बना होता तो ये बता देता। ओके, अब यहाँ पे नेक्स्ट लाइन जो है ये छोड़ देनी, उसके आगे वाली लाइन में नाम लिख देना है जो कि आधार कार्ड पे दिया गया है। ओके, सेम टू सेम नाम यहाँ पे भर दीजिए। फिर यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी मैं आधार चूज कर देता हूँ, मैं सिर्फ आधार से बना रहा हूँ। फिर यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना, ईमेल आईडी डाल देनी है। फिर यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस डाल देना है। फिर यहाँ पे नॉर्मल और यहाँ पे ईमेल आईडी ज़रूर डाल दीजिएगा क्योंकि उस पर ई पैन आता है। उसके बाद में यहाँ पे कर देंगे सबमिट। चलिए मोबाइल नंबर मेल आईडी डाल के सबमिट कर देते हैं। सो, दोस्तों इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मैंने सबमिट पे क्लिक किया और यहाँ पे ये जो है जनरेट हो चुकी है स्लिप। तुरंत इंस्टेंट यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक कर देंगे। प्रिंट पे अगर आप प्रिंट नहीं करते हैं तो आपका मेन फॉर्म शो नहीं करेगा, ये इस बात का खास ख्याल रखिएगा। ओके, तो यहाँ पे मैं प्रिंटर को चूज कर लेता हूँ, जो भी प्रिंटर है। ओके, प्रिंट यहाँ पे निकाल देते हैं। ओके, इस तरीके से मैंने प्रिंट कर दिया है। प्रिंट करने के बाद में अभी आप मेन फॉर्म पे जाइएगा तो यहाँ पे आपको मेन फॉर्म दिखेगा, लेकिन अगर आप प्रिंट नहीं करते हैं तो आपको मेन फॉर्म नहीं दिखेगा। ये देखिए मेन फॉर्म दिख रहा है। तो दोस्तों ये था part 1 फीमेल्स के लिए। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मेन फॉर्म किस तरीके से भरते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पूरी सीरीज़ देखने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो वहाँ पे ए टू जेड सारे वीडियोस मिल जाएंगे, जाके आप वॉच कर सकते हैं। जल्दी आपको बाकी वीडियोज़ भी मैं ट्रेनिंग वीडियो जो है बना के दे दूंगा, तो जिससे आपको कोई भी इशू ना हो। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोज नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।